Hey guys, welcome to my channel. आज हम बनाने वाले हैं दो मिनट में बनने वाले पारले-जी बिस्किट से मोदक। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए two packets of Parle-G biscuits. आप अगर दूसरे बिस्किट पर लेना चाहते हो तो वो भी ले सकते हैं। अब इसे ग्राइंडर जार में निकाल लेते हैं और इसे कर लेते हैं ग्राइंड। सॉफ्ट सा ग्राइंड करने के बाद इसे मैंने एक बाउल में निकाल लिया। अब इसे हमें टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेना है। क्योंकि यहाँ मैं दो फ्लेवर के मोदक बनाने वाली हूँ तो इसलिए इसे टू पार्ट्स में इक्वली डिवाइड कर लिया। अब एक पार्ट में ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच पाउडर्ड शुगर और हाफ cup chocolate syrup. अगर आपके पास chocolate syrup ना है तो डार्क चॉकलेट कंपाउंड को मेल्ट करते समय इसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड कर दीजिए और इसे मेल्ट कर दीजिए डार्क चॉकलेट कंपाउंड को और इसका ऐसा डो बना लीजिए। अगर डो बनाते समय अगर आपको chocolate syrup कम लग रहा है तो थोड़ा और ऐड कर दीजिए और ऐसा सॉफ्ट सा डो बना लीजिए। अब दूसरे पार्ट में मैं मिल्क ऐड कर रही हूँ। यहाँ मैंने जो मिल्क ऐड किया है इसमें ऑलरेडी शुगर है तो मैंने शुगर ऐड नहीं की। अगर आपके मिल्क में शुगर ऐड नहीं है तो आप शुगर ऐड कर दीजिए डो बनाते समय और ऐसा सॉफ्ट सा डो बना लीजिए। तो हमने दोनों डो बना लिए हैं। अब यहाँ मैंने चॉकलेट वाला लिया है और ऐसे मोल्ड के अंदर डाल दिया है और इसे ऐसे प्रेस कर लीजिए, सभी साइड से ऐसे डाल दीजिए और इसे प्रेस कर लीजिए। अब इसके अंदर जो मिल्क वाली डो बनाया था वो इसके अंदर स्टफिंग के लिए डाल दीजिए और इसे क्लोज़ कर लीजिए। अब ये मोदक रेडी हो चुका है तो इसे मोल्ड से निकाल लेते हैं। देखिए चॉकलेट मोदक रेडी हो चुका है। ऐसे ही मैंने सभी बना लिए। अब हमने जो मिल्क वाला डो बनाया था उसके मोदक बनाते हैं। इसे भी ऐसे साइड से लगा लेना है और इसे प्रेस कर लीजिए। इसके अंदर चॉकलेट वाला डो डाल दीजिए और इसके भी क्लोज़ कर लीजिए। अब इसे भी निकाल लेते हैं। ये भी रेडी है। ऐसे ही सभी बना लिए। अब यहाँ मैं टू इन वन बनाने वाली हूँ, हाफ साइड नॉर्मल वाली और हाफ चॉकलेट वाली। तो इसे भी बनाकर ऐसे क्लोज़ कर लीजिए। इसे भी निकाल लेते हैं। तो ये टू इन वन वाला भी रेडी है। ऐसे ही मैंने सभी बना लिए। तो हमारे दो मिनट्स में बनने वाले बिस्किट के मोदक रेडी हो चुके हैं। तो इसे देखने के बाद और खाने के बाद कोई ऐसा बोलेगा ही नहीं कि आपने ये बिस्किट से बनाए हैं और अंदर से भी कितने ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में बताना आपको ये रेसिपी कैसे लगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। ऐसे इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye.